फैल जाओ सभी।
तुम ये क्या कर रही हो?
अरे ये तो जैक की विंसी पेंटिंग है।
हाँ, यही तरीका है लोगों को समुद्र की दुनिया की हालत पर ध्यान देने का।
अरे क्या बात हो गई है?
दुनिया के सारे समुद्र खत्म हो रहे हैं, वेल्स मर रहे हैं, हमें वेल्स को बचाना होगा।
ये लड़की पागल हो गई है।
हमें पुलिस को बुलाना चाहिए।
वेल्स को बचाओ।
हाँ, पुलिस यहाँ पे पहले से ही है।
पकड़ो उसे, उसने पेंटिंग को खराब कर दिया है।
क्या तुम सीधी खड़ी नहीं हो सकती?
हाँ, तुम्हें समुद्र के पोल्यूशन के लिए कुछ करना चाहिए, ना कि स्कूल की लड़की के किसी प्रदर्शन के लिए।
तुमने एक फेमस आर्टिस्ट की पेंटिंग बिगाड़ दी है, तो सही से खड़े हो, क्योंकि जेल से तुम आसानी से निकलने नहीं वाली हो।
मैं जेल में रहकर भी वेल के लिए प्रदर्शन करती रहूंगी।
बस बहुत हुआ, चलो अब उसे जाने दो।
ठीक है, पर वो अपराधी है।
मैंने कहा उसे जाने दो, मैंने पहले ही तुम्हारे ऑफिसर से बात कर ली है।
ओह ठीक है ठीक है, मैं समझ गई हूँ।
हाँ, धन्यवाद पापा। वैसे अब प्रदर्शन जारी करने का यह सही समय है। <laughs>
अभी खत्म नहीं हुआ। तुम्हारा प्रोटेस्ट किसी काम का नहीं है, ये तुम्हें मुसीबत में ही डाल रहा है। बस हफ्ते में ये 5वीं बार है कि मैं तुम्हारी बेल करवा रहा हूं अभी, पता है?
तो क्या मैं सबके लिए ये कर रही हूँ? दुनिया को दिखाना है कि वो प्रकृति को कितना नुकसान पहुंचा रहे हैं। ये बंद होना चाहिए।
नहीं, मैं तुम्हें ऐसा कभी नहीं करने दूंगा।
फिर मैं भाग जाऊंगी।
अगर ऐसा है तो तुम अभी के अभी करेक्शन कैंप जा रही हो।
क्या? मुझे जाने दो, मैं कहीं नहीं जाऊंगी।
चलो चलो भी।
अरे पापा, यहाँ से बाहर चलो ना, मुझे अब यहाँ बिल्कुल पसंद नहीं है।
बिल्कुल रहोगी। देखो ये बहुत ही बढ़िया वाला करेक्शन कैंप है। यहाँ पर तुम्हारे साथ खेलने के लिए तुम्हारे दोस्त भी है।
आप बिल्कुल सही कह रहे हैं मिस्टर जैक, यहाँ के सबसे टफ बच्चे भी एक अच्छा इंसान बन जाते हैं।
कैसी है मिसेस किटी?
ओह, और ये रही हमारी ईवा।
हेलो।
स्वागत है आप दोनों का।
लगता है तुम्हें यहाँ रहने में खुशी नहीं हो रही।
वैसे मैं एक बात बता दूं कि मुझे यहाँ से खास नफरत है। या तो मुझे यहाँ से आप बाहर निकालो, नहीं तो मैं यहाँ से खुद चली जाऊंगी।
देखो ज्यादा बकवास मत करो, तुम्हें यहीं पर रहना होगा। मिसेस किटी, इसका कुछ हो सकता है क्या?
बिल्कुल, मैं वादा करती हूँ कि एक महीने में आप इसे पहचान भी नहीं पाएंगे।
उसके पास च्युइंगम है।
च्युइंगम खाना यहाँ पर अलाउड नहीं है ईवा, चलो तुरंत फेंको इसे।
ठीक है। हाँ हाँ।
ईवा जरा हद में रहना सीखो अपनी।
उसी ने कहा था कि इस च्युइंगम को यहाँ से जल्दी से हटा दो।
ईवा तेरी तो।
मिस्टर जैक, आप बिल्कुल परेशान मत होइए, आप निश्चिंत होकर घर चले जाइए, हम ईवा की अच्छे से देखभाल करेंगे, है ना ग्वेन?
बिल्कुल सही कहा मिस किटी।
<clears throat>
हम दोनों रूममेट्स बनेंगे। तुम्हें सभी नियमों का पालन करना होगा और मैं तुमसे सीखती रहूंगी।
<coughs> और कौन से नियम है?
<laughs> अरे ये तो कुछ भी नहीं है, बस 152 पन्नों की ही तो किताब है। मैं तुम्हें अपनी किताब दे दूंगी, तुम पढ़ते रहना।
हेलो।
हेलो जी।
सभी को हेलो।
हेलो जी।
क्या ये रोबोट है?
तुम ये क्या कह रही हो?
हाँ वो, और तुम सब एक जैसे बहुत ज्यादा दिखते हो।
हम बस नियमों का पालन कर रहे हैं। आओ मैं तुम्हें कमरे में दिखाती हूँ।
हाँ हाँ हाँ, आओ। हे लड़कियों।
हेलो।
क्या तुम्हें वो ऐसे ही व्यवहार करने के लिए कह रहे हैं? प्रिंसिपल तुम्हें मजबूर कर रही है ना?
नहीं, हम यहाँ पर रहना चाहते हैं। हमें यहाँ रहना बहुत पसंद है। हम अच्छे बच्चे हैं।
हम बहुत अच्छे बच्चे हैं।
मुझे ये ऐसा क्यों लगता है कि ये जरूर एक पागलपंती है। वो जरूर तुम्हारे दिमाग को कोई धोखा दे रहे हैं।
हे, शांत रहो। अगर तुम बगावत करोगी वैसी हो जाओगी।
अब ये हो गया 48, 49 और ये 50।
उसने उसके साथ क्या किया?
उसको बहुत अच्छे से बहकाया।
क्या?
मैंने तुमसे पहले ही कहा था कि मेरे साथ आओ।
वो मैं माफी चाहती हूँ। एक्चुअली वो हाँ, मेरे दिमाग से निकल गया। चलो हाँ।
आ जाओ, हमारे रूम में आपका स्वागत है। मैं यहाँ बंक पर सोती हूँ। 10 बजे सोना और सुबह 6 बजे उठना होता है। <gasps> ये सभी स्कूल के नियम हैं।
ओह हाँ, वाकई इतने सारे नियम।
हाँ, तुम्हें इसे सीखने के लिए 2 दिन मिलेंगे। <gasps> रुको, और ये रहा तुम्हारा यूनिफॉर्म।
हाँ, वैसे मुझे इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी। मैं अपने कपड़े लाई हूँ। <laughs>
तुम्हारे कपड़ों की जरूरत नहीं होगी। मिस किटी चाहती है कि हम सब बस एक समान दिखे। हाँ?
कुछ भी, जैसे हम कुत्ते हैं या बिल्ली हैं।
मिस किटी सोचती है कि टीनेज एज में फैशन, स्टाइल और कपड़ों की चिंता ये बस ध्यान भटकाते हैं और हम सब उनके साथ हैं।
वैसे क्या मैं अपनी मूर्तियां यहाँ प्रदर्शित कर सकती हूँ?
हाँ?
बिल्कुल।
अद्भुत। ओह। <laughs> हाँ। ओह, मेरा पसंदीदा स्पीकर BTS तुम्हें पसंद है?
म्यूजिक यहाँ बजाना मना है, इसे बंद करो।
ठीक है।
तुम जल्दी समझ गई, गुड जॉब। ओए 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 ओए, <laughs> ये लो।
अरे भगवान, ये कैसी जगह है? यहाँ मैं कैसे आई?
हे।
ऐसी बेहुदा चीज खाने का शौक यहाँ पर किसी को भी नहीं है।
नहीं नहीं नहीं, तुमने गलत समझा, मैं ईवा का बॉयफ्रेंड हूँ।
हाँ तो अब समझा उसे बिगाड़ने वाले गधे आखिर में है कौन।
बिल्कुल, और मुझे ईवा की जरूरत है, और अगर तुम उसे फिर से बाहर नहीं निकालोगे तो मैं पुलिस को बुलाऊंगा।
चाहे तो अपने बाप को भी बुला ले, लेकिन ईवा यहाँ नहीं है।
वो उस प्रदर्शन में अकेले गई थी, उसने मुझे नहीं बुलाया।
कोई प्रोटेस्ट नहीं, कोई रिवॉल्ट नहीं। पता है ईवा करेक्शन कैंप में है और वो ठीक होकर ही आएगी वहां से।
क्या
तूने सही सुना, वैसे भी वो तुम जैसों के साथ रहकर बिगड़ ही रही थी।
तुम ईवा के साथ में ऐसा नहीं कर सकते? उससे अभी तुरंत लेकर आओ।
दफा हो जा गधे के बच्चे।
हे, बंद मत करो, कहां जा रहे हो? खोलो।
और ये है हमारा कैफेटेरिया।
सभी एक साथ खा रहे हैं।
तो
हाँ, खुद देखो जरा, सब रोबोट की तरह खा रहे हैं।
मैं तुम्हारी बात समझी नहीं, प्लीज बैठ जाओ।
तुम्हारा लंच ये लो, ये तुम्हारा है। तुम तो नए बच्चे लग रहे हो।
हाँ,
क्रिश, क्या भूल गए कि कर्मचारी को स्टूडेंट से बात करना मना है?
मैं इसके लिए माफी चाहता हूँ।
तुमने उसे क्यों भगाया?
वो एक कर्मचारी है और हमारे साथ बात करना नियमों के खिलाफ है।
लेकिन मुझे कुछ अलग खाना था। मुझे ये मांस पसंद नहीं है। मैं प्लेनेट को बचाने के बारे में सोचती हूँ।
<laughs> बस खा लो, बच्चों को प्रोटीन की जरूरत होती है।
ठीक है, वैसे मैं तुमसे कुछ नहीं पूछूंगी। यहाँ सोया मीट है क्या? या कम से कम कुछ आलू?
मुझे समझ नहीं आ रहा तुम क्या कह रही हो।
यहाँ सब बहुत परेशानी वाली बात है।
ये व्यवहार यहाँ के नियमों का उल्लंघन करता है।
क्या तुम मुझसे गद्दारी करोगी? जाओ यहाँ से।
ये लो,
ये क्या है?
ये काफी ज्यादा स्वादिष्ट है और तुम्हें पसंद आएगा।
धन्यवाद।
मिस किटी, ईवा ने 2 दिनों से स्कूल के नियमों को तोड़ा है। मुझे लगता है आपको पता होना चाहिए।
ये तो तुमने बहुत अच्छा किया कि मुझे बता दिया ग्वेन।
वो बाकी सभी लोगों से बहुत अलग है। लगता है कुछ करना होगा।
मैं जानती हूँ इसके बारे में क्या करना चाहिए।
माफी चाहती हूँ मैं।
कोई बात नहीं ग्वेन, तुम चिंता मत करो। मैं देखूंगी कि ईवा सबके साथ अच्छे से फिट हो जाएगी, ठीक है ना? और तुम मुझे उसके बारे में खबर देती रहना।
बिल्कुल मिस किटी, मुझे पता है आप जो भी करेंगे हमारे उज्जवल भविष्य के लिए।
<laughs>
हाँ तो बच्चों, पिछली कक्षा में हम क्या पढ़ रहे थे? सिंडी?
लड़कियों को खाना बनाना चाहिए, छोटे बच्चों की देखभाल करनी चाहिए और घर को साफ रखना चाहिए।
बहुत बढ़िया। और ये सब क्यों करना चाहिए, तुम बताओ ग्वेन।
ताकि वो अच्छी माँ और अच्छी पत्नी बन सके और अपने भविष्य के पति को खुश कर सके।
क्या ये क्या बकवास है?
बकवास? नेट,
मुझे तो ऐसी बीवी बिल्कुल नहीं चाहिए जो कुक बिल्कुल ना कर सके।
सचमुच तुम्हें लगता है कि क्या ये 16वीं सदी की बात है?
बात 16वीं सदी की नहीं, कॉमन सेंस की है। वैसे भी 16वीं सदी वाले हमसे बेहतर जी रहे थे।
और तो उस समय कोई अधिकार नहीं था, मानवता उनकी दूरी कर चुकी है।
और यही गलती है, इसीलिए दुनिया इतनी मैस है। सही है ना मिस्टर हैरी?
तू सही पकड़ी है।
क्या तुम सभी इस बकवास से सहमत हो रहे हो? टीना?
मिस्टर गैरी हमें सच्चाई सिखा रहे हैं ताकि हमारी जिंदगी बेहतर हो सके।
वेरी गुड टीना।
क्या तुम मुझसे मजाक कर रहे हो? मैं इस बकवास को सुनने के लिए अभी बिल्कुल भी तैयार नहीं हूँ।
तुम्हारी असली क्लास तो प्रिंसिपल लेगी, देखना।
तो लगता है कि तुम क्लास छोड़ रही हो। हाँ,
ये सिर्फ क्लास नहीं है, ये सच में बच्चों के दिमाग में भूसा भर रहे हैं।
तुम्हें लगता है तुम सबसे ज्यादा बुद्धिमान हो, और वो भी इसके कारण, हाँ, और बालों को कटवाने के बाद तुम्हें पता चलेगा कि तुम बिल्कुल गलत थी।
मेरे बालों की वजह से। <laughs> नहीं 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 नहीं, मेरे बालों को छूना मत। टाइम लगता है इन्हें बढ़ाने में। मैं अपने पापा को बता रही हूँ।
<laughs> तुम्हारे पापा ने तो मंजूरी पहले ही दे दी थी।
हाँ, क्या?
हेलो, क्या हो रहा है?
ओह मिस क्रिस्टी, हम आपका इंतजार कर ही रहे थे।
तो चलो फिर शुरू करते हैं क्योंकि मेरे पास समय बहुत कम है।
हमें इस लड़की के बालों को ना थोड़ा सा स्टाइल करने की जरूरत है।
हाँ, लेकिन वो तो डॉक्टर है और डॉक्टर कब से हेयर स्टाइल करने लगे? हाँ,
<laughs> हमें एक स्पेशल हेयर स्टाइल बनाना है, तो क्या कहती हो?
देखो, मैं तुम्हें एक सप्ताह के बाद का टाइम दे सकती हूँ क्योंकि अभी तो मेरा काफी बिजी शेड्यूल है।
कोई बात नहीं, हम इंतजार करेंगे।
शानदार, वाह, कोई नहीं है यहाँ पर। इस डरावनी जगह से बाहर निकलने का समय है।
ओए,
तुम्हें क्या परेशानी है?
भागना चाहती हो?
हाँ, और मैं करूंगी।
ये काम नहीं करेगा, हर जगह पहरा है, वो तुम्हें तुरंत पकड़ लेंगे।
तो अब तुम मेरी मदद करना चाहती हो? क्लास में मेरा साथ तुमने क्यों नहीं दिया?
हमें यहाँ पर औरों से अलग नहीं दिखना है, नहीं तो वो लोग हमें उन्हीं की तरह बना देंगे।
हाँ, तो चलो हम दोनों साथ भागते हैं, हम दोनों मिलकर ये संभाल सकते हैं। चलो।
नहीं, माफ करना, मैं ये नहीं कर सकती।
तुम्हारे साथ क्या हो रहा है?
मैं यहाँ से भागकर उसे छोड़कर नहीं जा सकती।
किसने छोड़ा?
ओह नहीं, सिक्योरिटी गार्ड कुत्ते के साथ। ईवा, उसे बाल कटवाने मत देना।
इस हेयर कट में ऐसा क्या खास है?
समझाने का टाइम नहीं है।
हाँ हाँ हाँ।
देखो, मैंने इसे ढूंढ लिया है।
तुमने मुझे क्यों पकड़ा है? तुम मुझे रोक नहीं सकते, समझी?
अबे इस बार तू नहीं बचेगा, कहाँ भाग रहा है? रुक।
ये क्या हंगामा हो रहा है? ओह, हमारा भागा हुआ वापस आ गया।
तुमने मुझे क्यों पकड़ा है? ये कानून के खिलाफ है।
तुम कहीं नहीं जा रहे हो बेटा, तुम्हें सुधारने के लिए तुम्हारे माँ बाप ने हमें बहुत सारे पैसे दिए हुए हैं।
उन्हें पता नहीं है कि तुम हमारे साथ यहाँ पे क्या कर रहे हो। मुझे एक फोन करने दो।
तुम्हारी ये हालत करने के लिए तो पैसे मिल रहे हैं हमें।
मिस क्रिस्टी, क्या आप अपने शेड्यूल में बाल कटवाने के लिए कोई स्पॉट दे सकती हैं?
वेल, इस तरह के केस के लिए तो बिल्कुल कर सकती हूँ। मैं इसके बाल अभी के अभी काटूंगी।
तो फिर इसे रूम के अंदर लेकर जाओ और तब तक हम बाकी सबको तैयार करते हैं।
नहीं, तुम्हें इसका कोई हक नहीं है।
तो क्या ईवा से कोई बात हुई?
नहीं, दरअसल इस जगह पर ऑनलाइन कुछ भी नहीं है।
मुझे लगने लगा है तुम्हारा साधारण कैंप नहीं है।
सच्ची? ये कोई फैंसी लड़कियों का स्कूल है या कुछ और?
बहुत बुरा। ईवा के पापा ने उसे मेंटल इंस्टीट्यूट में डाल दिया है।
नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। मिस्टर जैक अपनी बेटी के साथ ऐसा नहीं कर सकते।
तुम्हें हैरानी होगी।
अच्छा, तो अब हमारा क्या प्लान है?
हमें ईवा को वहां से बाहर निकालना होगा।
लेकिन कैसे? शायद वहाँ हैवी सुरक्षा हो।
याद है जब उस टीवी स्टेशन में हमने अपने प्रोटेस्ट का स्टंट किया था?
मुझे याद है, गार्ड ने उसकी पैंट फाड़ी थी और हमने उसके हेलो किटी अंडरवियर देखे थे। <laughs>
एलिस, ईवा को बचाना जरूरी काम है।
हाँ, समझ आया, समझ आया। हम कब शुरू करें?
अभी करना है।
प्लीज मुझे यहाँ से बाहर निकालो, प्लीज। टीना। टीना,
शांत, वो हमें सुन सकते हैं।
तुम यहाँ पे कैसे आई?
चाबियां चुरा ली।
और तुम यहाँ अभी भी, तुम जानती हो यहाँ कितना खतरा है?
सुनो, मेरे राज को भूल जाओ।
सही है।
हमारे पास ज्यादा समय नहीं है। तुम भागे कैसे?
हेयर कट के दौरान क्रिस्टी डिस्ट्रैक्ट हो गई थी और मैं भाग गया था, लेकिन ये तरीका बार बार नहीं काम आएगा।
हाय, हमें मुक्त होने का तरीका ढूंढना होगा, चाहे कुछ भी हो।
मेरा भागना एक लक था, समझी, और उसने मुझे फिर भी पकड़ लिया था। इस बार हम नहीं भाग पाएंगे।
उम्मीद नहीं छोड़नी चाहिए। मैं इन ड्रोन्स के बीच में नहीं रहना चाहती। मैं उनमें से एक नहीं बनूंगी।
ये सब बेकार है, तुम समझ रही हो ना? ये सब बेकार है। हमारे माता पिता को कोई परवाह नहीं है हमारी।
नहीं, उन्हें नहीं पता कि यहाँ पर क्या हो रहा है।
हाँ ठीक है, लेकिन हमें यहाँ जानबूझकर भेजा गया है।
नहीं, वो अपने बच्चों के साथ ऐसा नहीं कर सकते हैं।
शायद हाँ, शायद नहीं। ऐसे ही उम्मीद मेरी हर बार मर जाती है।
क्या तुम सचमुच हार मान रहे हो? सोचो कि तुम क्या चाहते हो, लेकिन मुझे नहीं लगता हम यहाँ से बाहर निकल सकते हैं। Hello Cindy.
Hello टीना।
कुछ मदद चाहिए?
नहीं, ये काम तो मुझे मिस किटी ने सौंपा है।
सिंडी, क्या तुम मुझे बिल्कुल भी नहीं पहचानती?
बिल्कुल करती हूँ डियर। टीना हो, करेक्शनल कैंप की स्टूडेंट हो, बिल्कुल मेरी तरह। <laughs>
अरे नहीं, तुम मेरी बहन हो। साथ बिताए प्यारे लम्हों को याद करो।
मजेदार, लेकिन मुझे तो कुछ याद नहीं।
तुम सब कुछ नहीं भूल सकती हो, कुछ तो याद करने की कोशिश करो।
माफ करना टीना, मुझे अभी जाना होगा। दरअसल मुझे मिस किटी को रिपोर्ट देनी है। अभी के लिए गुड बाय। <laughs>
वो लोग ये सब कैसे कर सकते हैं? मुझे सब सही करना होगा। मेरी बहन मेरे साथ होनी चाहिए।
हे, शांत रहो, चिल्लाओ मत, समझी?
क्रिस, ये क्या हो रहा है?
शांत रहो, मेरे साथ चलो।
क्या तुम मुझे बाल कटवाने ले जा रहे हो?
अरे बिल्कुल भी नहीं, तुम्हें सब कुछ पता करना होगा।
क्या तुम क्या बात कर रहे हो?
मुझ पे भरोसा करो प्लीज।
ठीक है, चलो फिर। हाँ
हम पहुंच गए।
टीना, यहाँ हो क्या रहा है बताओ तो।
ठीक है, मैं देखता हूँ, मैं चलता हूँ, नहीं तो मिस किटी देख लेगी।
ठीक है, शुक्रिया क्रिस।
हाँ वैसे डील क्या है? हाँ क्रिस ने मुझे यहाँ क्यों खींचा?
ताकि कोई हमारी बात ना सुन ले।
मुझे लगता है कि किसी को फर्क नहीं पड़ता।
हाँ, मेरी बात पे विश्वास नहीं होता ना, तो क्यों ना मैं तुम्हें दिखाती हूँ, तब विश्वास करोगी।
वैसे तुम मुझे क्या दिखाने वाली हो? हाँ
तो चलो मेरे साथ, दिखाती हूँ।
ये हम कहाँ हैं?
देखो।
तो चलो आखिर आ गए हम सब यहाँ पर।
कमाल है, आज तुम विरोध नहीं कर रहे हो।
क्या फायदा उसका, तुम मुझे पकड़ ही लोगे।
<laughs> मैं हमेशा से जानती थी तुम बड़े होशियार हो। टाइम आ गया।
वो ये क्या कर रहे हैं?
देखो,
बस थोड़ी ही देर में तुम एक सही आदमी बन जाओगे।
हाँ, या फिर एक चीयरफुल रोबोट हो।
उससे बातचीत बंद करो, शुरू करो।
बस हो गया।
<laughs> देखो कैसा लग रहा है।
शानदार मिसेस क्रिस्टी, मैं बहुत ज्यादा अच्छा महसूस कर रहा हूँ।
बहुत बढ़िया।
वो ये कैसे करते हैं?
मुझे नहीं पता, लेकिन उन्होंने सबके सर पर इस गिज्मो को यूज किया है।
तो फिर ये तुम पर क्यों नहीं काम करता?
क्योंकि बचपन में मैं एक बार साइकिल से गिर गई थी, सर्जरी हुई और मेरे सर में एक टाइटेनियम प्लेट लगानी पड़ी। शायद इसलिए इसने काम नहीं किया मुझ पर।
तो फिर तुम क्यों नहीं बाहर निकले?
मैं नहीं कर सकती, मेरी बहन सिंडी भी यहीं पर है।
नहीं,
हाँ, यही सच है। इस दुनिया में मेरी बहन मेरे लिए सबसे इम्पोर्टेंट है। हम बहनें हमेशा से दो शरीर एक जान हुआ करते थे।
लेकिन अब वो।
हाँ, इन लोगों ने उसके बाल कटवा दिए और अगले दिन वो मुझे नहीं पहचान पाई।
ये पागल बनती है।
यहाँ पर जरूर कोई है।
पकड़ो उन्हें।
चलो,
जो भी है वहीं पर रुक जाओ।
छी, मुझे पकड़ लिया जाएगा।
वो बच्चा कहाँ गया? मैं तुम्हें अभी ढूंढ लूंगी, नियम तोड़ने वाले।
क्या हम ऐसे ही मिलते रहेंगे?
अभी अभी तो यहीं पर था, पता नहीं कहाँ चला गया।
वो चली गई है।
क्या हम ऐसे ही मिलते रहेंगे?
माफ करना, लेकिन मुझे किटी से तुम्हें बचाना था।
क्यों? तुम मेरी मदद क्यों कर रहे हो? तुम उनके लिए काम करते हो, तुम्हें उनकी तरह होना चाहिए।
उनकी तरह? क्या सच में तुम रोबोट बनना चाहती हो?
हाँ, थोड़ा सा।
नहीं, मैं उसके खिलाफ हूं। मैं इन सब पागलपंती से दूर करने के लिए तुम्हें यहां पर लेने आया हूं।
लेकिन तुम अब क्यों शुरू कर रहे हो और उन लोगों से मुझे ही क्यों बचाया?
जब तुमने मुझे देखा था मैं समझ नहीं सका था तुम बिल्कुल अलग हो। मैं नहीं चाहता कि तुम ज़ॉम्बी बन जाओ।
धन्यवाद।
ठीक है, मैं तुम्हें कमरे में लेकर चलता हूं। इससे पहले उन्हें पता चल जाए कि तुम जासूस हो।
टीना, तुम यहाँ हो? मैं डर गई थी कि क्रिस्टी और किटी तुम्हें पकड़ लेंगी।
तुम क्या बोल रही हो?
अरे वो कल हम लोग उस लैब में फंस गए थे।
क्या बोल रही हो? कौन सा लैब? हमें तो केवल क्लासेस और लाइब्रेरी में जाना होता है।
हो नहीं सकता। नहीं, उन्होंने तुम्हें धोखा दिया है। लेकिन कैसे? तुम कैसा महसूस कर रही हो?
बहुत अच्छा, इतना अच्छा कभी नहीं लगा। मुझे बहुत खुशी महसूस हो रही है।
उन्होंने शायद मेरे मेटल प्लेट का पता लगाया और उसका असर तुम पे डाला।
अरे तुम इतनी बेचैन क्यों हो? सब ठीक तो है ना? चिंता मत करो।
नहीं, सब बहुत खराब है। प्लीज होश में आओ, प्लीज।
तुम क्या कह रही हो?
पीछे हटो ग्वेन।
ऐसे एक्सप्रेशन यहाँ अलाउड नहीं है। मैं तुम्हारी प्रिंसिपल को तुरंत बताऊंगी।
हे, तुम जाकर किसी से भी रिपोर्ट करो। हाँ?
शायद वो किताब लेने गई है।
हाँ?
ऐसा समझती रहो, बिल्कुल ऐसा ही समझती रहो टीना।
क्यों नहीं, खुशी से।
मैं यहाँ बिल्कुल अकेली हूँ। <laughs> वो लोग मुझे रोबोट बना देंगे।
ईवा, एलिस, वो यहाँ पर है।
ईवा।
डोनी, एलिस, तुम्हें देखकर बहुत खुशी हुई है।
तुमको देखकर हम भी खुश हैं।
लेकिन तुमने मुझे कैसे ढूंढ डाला?
तुम्हारे पापा ने हमें उस कैंप का नाम बताया जहाँ तुम्हें भेजा था और हम यहाँ आ गए।
हाँ, लेकिन तुमने सिक्योरिटी को कैसे पार किया?
ये हमारा पहला काम नहीं है और फिर मैं तुम्हारे लिए कुछ भी करने को तैयार हूँ।
डोनी।
सुनो, हमें जल्दी से निकलना होगा। ये तुम्हारा है,
हाँ।
इसे जल्दी से पहनो।
ठहरो, इतनी जल्दी मत बढ़ो।
हमारे पास समय नहीं है, चलो।
रुको, मेरी बात सुनो, मेरी बात तो सुनो एक बार।
क्या हुआ है? ये हेजिटेशन क्यों?
ये हमारे भागने का मौका है।
मैं इस तरह नहीं बढ़ सकती हूँ। मैं दूसरों को पीछे नहीं छोड़ सकती। मुझे उनकी मदद करनी ही होगी।
अगर ये काम ना करो तो?
और क्या हो अगर वो तुम्हें यहाँ पर छोड़ दे?
प्लीज देखो, मुझे ये करना है। प्लीज हमारे उद्देश्य को नहीं छोड़ सकते। वेल्स की मदद करो, <laughs> वेल्स की मदद करो। क्या हो गया है
वैसे सच कहूँ तो मैं प्रोटेस्ट में शामिल हुई क्योंकि वो मजेदार था और हम तो दुश्मन थे ना, ये कमाल था।
सच में? और तुम?
मैं इसीलिए इसमें शामिल हुआ क्योंकि तुम मुझे पसंद हो। मैं तुम्हारे करीब होना चाहता था।
सच में? मुझे ये लगा था कि तुम्हें समझ में आ गया है कि हमें दुनिया को बेहतर बनाने की जरूरत है, और तुम्हें ये सिर्फ एक मजाक लगा?
यहाँ से चलो ईवा, हमें यहाँ किसी की मदद नहीं करनी है।
हम सिर्फ टीनेजर्स हैं, कुछ भी हमारे ऊपर डिपेंड्स नहीं है। तुम पूरी दुनिया को नहीं बदल सकती।
बिल्कुल सही, लोग वही करेंगे जो उनके लिए फायदेमंद हो। उन्हें वेल्स, कंगारू और दूसरों से कोई फर्क नहीं पड़ता।
हाँ, उन्हें फर्क नहीं पड़ता, लेकिन हमें फर्क पड़ता है। और ये सब का सब बेकार है। और कहाँ हो सकती हूँ? वेल, तुम क्यों खामोश हो? क्योंकि मैं दुनिया को बेहतर नहीं बना सकती हूँ। इससे बेहतर है कि हम भूल जाएं कि दुनिया कितनी मतलबी है। <laughs> जाओ।
ईवा, तुम यहाँ पर हो?
हाँ, मैं और कहाँ हो सकती हूँ?
मैंने तुम्हारे दोस्तों को देखा और मुझे लगा तुम भाग गई।
मैंने फिर सोच लिया।
तो क्या फैसला किया तुमने? तुम ये सब रोकने वाली हो और सब बदलोगी? क्या मस्त आइडिया है।
वैसे कोई प्लान नहीं है।
क्या मतलब तुम्हें समझ में नहीं आया क्या? मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ।
मुझे मदद की जरूरत नहीं है, मुझे बस बाल कटवाने हैं।
अरे रुको, तुम पागल हो गई हो क्या?
दुनिया पागल हो गई है, सब कुछ टूट रहा है और मैं कुछ भी नहीं बदल सकती हूँ।
हाँ?
ऐसा मत बोलो, मुझ पर भरोसा करो, तुम कर सकती हो।
हाँ ठीक है। मेरी दोस्त और मेरे एक्स बॉयफ्रेंड को भी मेरे पे विश्वास नहीं है। मैंने उसे छोड़ दिया और मुझे इस बारे में कोई परवाह नहीं है। मैं और कहाँ हो सकती हूँ? मुझे दुनिया बदलनी है।
नहीं, तुम हार मत मानो।
हाँ, मैं हार नहीं मान रही। मुझे बस भूल जाना है और हंसते मुस्कुराते रहना है, इन सारी समस्याओं के बारे में सोचे बिना।
ये बस एक गलती थी, बस गलती।
मैं और इस तरह से नहीं जी सकती। <laughs>
तुम लंच के लिए नहीं आई, ये नियमों के खिलाफ है।
मुझे पता है।
बीमार लग रही हो तुम। हमारे पास डॉक्टर है, वो तुम्हारी मदद कर सकते हैं ताकि तुम्हारे लंच और क्लासेस मिस ना हो।
नहीं, मैं बस अपने पुराने जीवन को अलविदा कह रही हूँ।
तुम अजीब बात कर रही हो।
चिंता मत करो, मैं अपने बाल कटवाने जा रही हूँ और तुम्हारी जैसी बन जाऊंगी।
लेकिन मुझे ये समझ नहीं आ रहा है।
तुम्हें समझने की जरूरत नहीं। ये लो, ये लो। कम से कम मेरे बारे में एक सामान्य व्यक्ति की याद तो रहेगी।
पर हमें म्यूजिक सुनने की अनुमति नहीं है।
हाँ, मुझे पता है। बस अब इसे तुम रख दो। अगर मैं कहीं रोबोट बन गई तो मैं आखिरी बार नियमों को तोड़ना चाहूंगी। हाँ हाँ, तुम्हें क्या हुआ? ये तो सिर्फ संगीत है। अरे नहीं। हाँ,
कौन हो तुम? मैंने ये क्या पहना हुआ है? मुझे इस रंग से नफरत है और मैं यहाँ क्या कर रही हूँ?
हाँ हाँ। वाओ, म्यूजिक वापस लाने लगा है। लगता है मैं वास्तव में दुनिया बदल सकती हूँ।
ये तुम किस बारे में बात कर रही हो?
रुको, मेरी बात ध्यान से सुनो।
गुड डे ईवा, बधाई हो, तुम्हारा मेरे कैंप में सबसे अच्छा दिन है।
बाल कटवाने का दिन।
लड़ने की तो तुम सोचना भी मत।
मैंने कभी प्लान नहीं किया था, मैं शामिल हूँ।
Unexpected ride.
चलो फिर शुरू करें।
जल्दी ही तुम एक मॉडल कैंपर बन जाओगी।
ठीक है, लेकिन ये स्कूल रेडियो का माइक कहाँ है? परफेक्ट, ये रहा रेडियो। अब इस पे म्यूजिक चलाना बाकी है।
वो हमें मिल गई।
उसे पकड़ो। स्कूल में कोई गाना नहीं बजा सकता।
मुझे जाने दो, मैं सबके लिए बेहतर करने जा रही हूँ।
नियम तोड़ने के बाद तुम्हें सच में लगा तुम हमसे बच सकती हो?
चलो इसे तब तक बंद रखें जब तक प्रिंसिपल ना आ जाए। हाँ।
तुम समझ नहीं रहे हो, मुझे जाने दो।
चलो।
ओ मेरी प्यारी ईवा, मैं तुम्हें खो बैठा।
ये आवाज कैसी है?
ओ मेरी प्यारी ईवा, मैं तुझे ढूंढूं हर जगह।
म्यूजिक।
मैं तुझे ढूंढूं हर जगह। ओह टाइलर, मैं और गाना नहीं गाऊंगा, बस तुम प्रिंसिपल को मत बताना, ठीक है?
क्या तुम मुझे पागल समझता है क्या? तेरे गिटार ने तो मुझे बचाया है।
एक मिनट, तुम रोबोट नहीं हो?
म्यूजिक मुझे वापस लेके आया।
सच में हमें ईवा को ढूंढना होगा।
मैंने देखा था उसके बाल काटने के लिए ले जा रहे थे।
फिर से शायद हम उन्हें ना रोक पाए।
और हमें भी ट्राई करना चाहिए। मेरे पास एक प्लान है।
वो क्या है?
चलो सभी को एक साथ बचाते हैं। चल।
बताओ जरा, विश्वास करना मुश्किल है लेकिन अब तुम बिल्कुल ठीक हो।
वो नॉर्मल से बेहतर होगी।
ओह, क्या तुम घबरा रही हो?
नहीं नहीं, सब ठीक है।
<laughs> कुछ ही समय में तुम बिल्कुल भूल जाओगी कि तनाव होता क्या है आखिर।
अरे यार, ये म्यूजिक कहाँ पर है? अभी तक मैंने नाचाने शुरू क्यों नहीं किया?
सब तैयार हो गया है, चलो शुरू करते हैं।
शानदार। वैसे ईवा, मैं तुम्हें बताना भूल ही गई, संगीत नहीं होगा।
क्या?
तुमने क्या सोचा, मुझे पता नहीं लगेगा कि तुम ग्वेन को वापस होश में ले आई?
हमारी आंखें और कान सब जगह हैं। हमने ही तुम्हारी दोस्त को यहाँ पर बुला लिया है।
और तुम्हारी ग्वेन, उसे पकड़ लिया गया है। अब तुम्हें बचाने वाला कोई नहीं होगा।
अब तुम्हें यहाँ पर कोई बचाने वाला नहीं है।
शुरू करो।
नहीं, प्लीज नहीं। हाँ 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 हाँ।
हमें जाने दो, मुझे ईवा को बचाना है, मुझे सभी को बचाना है।
तो जरा बताओ कि इसने क्या बोला?
लगता है वो पूरी तरह से हो गई है पागल। मिस किटी जब वापस आएंगी वो इसे ठीक कर देंगी।
नहीं, तुम सब ज़ॉम्बी हो। ओह वाह, किसी ने वॉल्यूम बढ़ा दिया है। हुर्रे!
<laughs> शायद इससे काम बन जाए।
तुझे लगता है काम करेगा?
मुझे पूरा यकीन है।
<laughs> तो फिर जाकर देखते हैं ना।
रुक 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 रुक, एक मिनट। चल अब चलते हैं। <laughs>
टीना, हॉलवे में क्या कर रही हो? यहाँ आना मना है।
मैं ये नियम नहीं मानती हूँ, बाहर में जाओ।
क्या? अपने टीचर से कोई ऐसे बात करता है क्या?
हट जाओ यहाँ से।
सब ठीक हो जाएगा, सब ठीक हो जाएगा।
मिस किटी, आप ठीक तो है ना?
तुमने सुना नहीं क्या?
चलो मिस किटी, जरा यहाँ पर बैठो प्लीज।
क्या हो गया, कुछ बताओगे मुझे?
म्यूजिक, बेवकूफ।
मुझे भी लगा कुछ गड़बड़ है। किसी ने वॉल्यूम तेज कर दिया क्या म्यूजिक का?
हाँ, वो सभी इससे बाहर आ चुके हैं, सब खत्म हो चुका।
अरे चीजें बदल जाएंगी, सब वापस आ जाएंगे, धीरे धीरे सब ठीक हो जाएगा। इतना निराश नहीं होते, सब ठीक हो जाएगा।
सैंडी,
टीना,
तुम्हें बहुत याद किया।
तुमसे बात न करने के लिए माफी चाहती हूँ।
तुम्हारी गलती नहीं है, उन्होंने हमारा ब्रेन वॉश कर दिया था। My baby.
ये काम कर गया, हमने सबको ठीक कर दिया।
ईवा कहाँ पर है?
मैं यहाँ हूँ।
ईवा,
वो रही हमारी सेवियर।
असल में तुमने सबको बचाया। तुमने लाउडस्पीकर पे जो म्यूजिक बजाया।
मैं नहीं कर पाई, उन्होंने मुझे पकड़ लिया था।
इसके लिए माफ करना।
हम उनके कंट्रोल में थे।
लेकिन फिर किसने किया?
हमने किया। क्रिस ने गिटार बजाया और मैं वापस नॉर्मल हो गया।
और फिर समझ में आया कि म्यूजिक ही हमें होश में लाएगा।
अरे वाह, पर तुम यहाँ गिटार कैसे लेकर आ पाए?
वेल, मुझे तुम सब की तरह नहीं देख रहे थे।
अब हम आजाद हैं।
और मैं सोच रहा था कि तुमने हार मान ली।
हाँ, मैंने किया, लेकिन समय रहते मुझे एहसास हुआ कि हम अभी भी लड़ सकते हैं। सबकी मदद करके खुशी हुई।
मुझे खुशी है कि तुम अपने लिए सच्ची रही।
आप सबका धन्यवाद। तो हमें किसका इंतजार है? चलो वेल्स को बचाएं।
तुम भूल गए कि तुम्हें छात्रों से बात नहीं करनी चाहिए।
हाँ, मैं गर्म पानी ला देता हूँ।
अच्छा तो बस शुरू कर।
लगता है यही सही है फिर।
मैं मांस नहीं खाती, मैं सबके लिए। ओ।
बहुत अच्छा किया ग्वेन, मुझे बताकर तुमने।
हाँ।
कभी मत कहो कि तुम।
मैं हंसने के बगैर नहीं रह सकता।
ध्यान से सुनो, समझे? ध्यान से। वो मुझे रोबोट में बदल देंगे। रोना बंद करो। वास्तव में मेरा मानना है कि कोई नहीं रोना चाहिए।